साम लेकुम दोस्तों, उमीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, आज हम अपनी पहली CS101 की assignment के उपर बात करेंगे, हमारी जो पहली assignment आई होई है, इसको हमने कैसे solve करना है, इसके उपर बात करेंगे, इसमें हम देखेंगे कि हमारे पास जो हैं, दो requirement है, मतलब दो सवाल ह परसन है, वो यह है, कि, you have to write the HTML code for creating a webpage as shown in the following screenshot, you have to write your own view ID using h1 tag, name using h2 tag and URL link of view website using h3 tag, हमने एक web page बनाना है, इसमें जो हमारा ID है, उसको हमने h1 tag के साथ बनाना है, और जो हमारा नाम है उसको हमने H2 का tag यूज़ करके बनाना है और जो हमारा URL है या जो link है वो हमने H3 का tag यूज़ करके बनाना है इसके बाद है create a table with your semester degree program all semester courses code हमने एक table बनाना है जिसके तीन column होंगे इसमें पहला column में हमने semester लिखना है कि हमारा semester कौन सा है उसके बाद हमने degree program लिखना है कि हमारे degree program कौन सा है उसके बाद हमने course code के हमारे semester के अंदर कौन कौन से subject है और उनके codes क्या है first two column in the table should be center aligned हमारे जो पहले दो column है वो center के अंदर उनका text आना चाहिए उनकी output center के अंदर है and course code column should be aligned left और जो हमारे course code है वो left में आने चाहिए इस assignment की दूसरी requirement वो यह है कि you are required to solve a given boolean expression हमें एक boolean expression दिया हुआ है by filling the following truth table और हमने वो truth table है यह उनको solve करना अब हम लोग पहले question की तरफ जाते हैं उसके हम solution को देखते हैं कि वो हमने कैसे solve करना है हमारे पास HTML जब हम लोग शुरू करते हैं तो HTML basically boxes की game है इसमें 6 हमारे पास basic tag होती है उसमें पहला जो tag हमारे पास HTML का है उसके बाद हमारे पास head का tag है हर box open होता है उसके बाद फिर वो box close होता है उस box के अंदर एक और box है फिर उसके अंदर एक और box हो सकता है कि इस box के अंदर मजीद 2 box है और उनमें से फिर आगे किसी एक box के अंदर फिर कोई एक box हो इसमें हम लोग देख रहे हैं कि शुरू में HTML लिखा हुआ है HTML को फिर हमने end के उपर उस box को बंद किया हुए उसके साथ flash लगा कर वो हमने box को बंद किया हुए उस HTML box के यह एक सबसे बड़ा box है इसके अंदर हमारे पास बाकी सारे boxes है उसके बाद हमारे पास एक head का box है उस head के box के अंदर हमारे पास एक title का box है टाइटल के अंदर हमने लिखा हुए My First Affignment फिर head के बाद हमारे पास Body वाला portion आता है Body वाले portion में देखें Body वाले portion के अंदर हमारे बाकी के सारे जितने भी टैग्स हैं वो इसके अंदर आएंगे अब हमारा जो फर्स्ट क्वेस्टन था उसकी जो पहली रिक्वार्मेंट ही वो यह था कि हमने अपना वी यू आईडी लिखना है और उस वी यू आईडी के साथ हमने हमने एच वन का टैग लगाना मतलब वी यू आईडी हमने एच वन वाले बॉक्स में हमने एच वन लिखा उसके बाद अपना आईडी लिखा और एच वन के बॉक्स को हमने बंद कर दिया उसके बाद हमने एच टू का बॉक्स ओपन किया उसमें अपना नाम लिखा जैसे यह नहां पर हम ने मुशिन रजा लिखा और फिर हमने h2 के box को बंद कर ऑफ के बाद हमने h3 का box open किया उसके अंदर हमने hriff लगाया hriff हम लोग reference के लिए यूज़ उसमे हमने equals लगाए inverted comma के अंदर हम वो लोग लिखते हैं कि अगर हम उस लिंक पर क्लिक करें तो वह कहां पर जाएगा यहां पर हमने http colon http f colon slash www.vu.edu.pk मतलब हम उस लिंक पर जब क्लिक करेंगे तो वह हमें कहां पर redirect करेगा वी यू की में वेबसाइट पर redirect करेगा उसके बाद हमने अब जो हमारी output आएगी उसमें लिखा होगा वर्चुल उनिवर्फिटी आफ पाकिस्तान और जब हम वर्चुल उनिवर्फिटी आफ पाकिस्तान पर क्लिक करेंगे तो वह हमें वर्चुल उनिवर्फिटी आफ पाकिस्तान का जो वेब पेज है वहां पर redirect करेगा वहां पर इसके बाद देखें, हमने एक अटेक को क्लोस किया और फिर हमने जो h3 का बॉक्स को बंद किया उस फिर अटेबल बनाना है तेबल में आमने टेबल लिखा टेबल का टेग शुरू किया उसमें अबने एक अट्रिबुट डाला जी बॉड़र जी बॉड़र, टेबल का एक एहले हम row बनाएंगे, table row बनाने के लिए हम tr का tag use करेंगे, tr का box open किया, tr के box भूपक्स को हमने साथ ही close गै, हम जो भी box open करें हैं, उसको साथ ही आप close करें, उसे फाइदा ये होगा, कि आप भूलेंगा नहीं कि हमने किसी box को open किया और उसको close करना हम भूल गए हैं, तो हम ल तो हमने इसके नदर तीन टी एच कर टाइग यूज किये हैं पहले टी एच के टाइग के साथ हमने समेस्टर लिखा है कि हमारे डूसरे या तीसरा है उसके बाद आपने डिग्री प्रोग्राम कॉं सा है हमलोग हम लोग मीट का रहे हैं तो मैट लिखेंगे अगर हम लोग Mb. जो एक गर रहे हैं तो MBA लिखेंगे और अगर हम BS का रहे है तो BS यह एक हम बाद हम लोग पर कोंकी हम फॉरस्ट रो ज़सके अंदर होती है एक को लिए जाती है है second row के लिए फिर हमने TR का tag यूज किया और फिर TR के tag को साथ बंद कर दिया उसके बाद हम लोग तेबल डेफिनेशन डाली TD के साथ इसके साथ हमने एक attribute यूज किया row span का row span क्या करता है row span basically 2 rows को आपसमें merge कर देता है उस में हमने second लिख दिया और msba लिख दिया मतलब ये वाली जो दो अगली दो रोज बनेंगी उनको आपस में सेकंड वाले को दो को मर्ज कर देगा और जहां पर MSBA लिखा हुआ है उसको भी आपस में मर्ज कर देगा अब next हमने फिर TR शुरू किया TR के अंदर हमने TD डाला TD के अंदर हमने CS101 या introduction to computing लिखा य मैंने फिर CS101 लिख दिया है तो इसको हम फिर CS101 मतलब ये जो लाफ 2 रोज बनी है वो जो पहले पीछे आ रही है उनको आपस में वो मर्ज कर देगा और यहां पर हमें 2 रोज दिखाएगा इसी तरह मैंने table को end पर close कर दिया है इस सारे code को हमने notepad के अंदर लिखना है notepad क के अंदर लिखने के बाद हमने इस file को save करना है और जब हम लोग file को save करेंगे तो उस file के end पर file name के साथ .htm या .html लगाना उससे क्या होगा हमारे पास एक output मतला web browser की शकल में generate होगी हम जब उसको open करेंगे तो उसका हमने screenshot लेना है screenshot कुछ ऐसे होगा और फिर हमने उसको हम हमारा जो question no.1 है उसके नीचे सबसे पहले हमने code paste करना है और code paste करने के बाद यह जो हमने output का screenshot लिया है वह paste करना इसके बाद हम question no.2 की तरफ आते हैं question no.2 में हमें एक table दिया गया उस table का हमने वह boolean expression है उसका हमने truth table बनाने के लिए हमारे पाफ जो boolean expression हो चार के फिम के है उसके हमारे पाफ जो first boolean expression हो not है उसका हम dash की जो symbol है उससे represent करते हैं इसके बाद थर्ड हमारे पाफ बुलियन और है उसके बाद प्लस के साथ रिप्रिवेंट करते हैं अब हमने इनको निकालना कैसे है निकालने के लिए नौट का मतलब नहीं है नहीं मतलब हमने जो हमें टेबल के अंदर दिया हुआ है उसका हमने उलट लेना मिसलन अगर हमें एक कालन के अंदर यूद ओर और यह हम नाम से ही चीज और बी कें अंदर और दोनों के अंदर अगर वही चीज होगी तो फिर रमने उसको कला यहाय जड़ा है तो हमने वन लेना है अगर जे को सबस्केण कि करना है तो हम नहीं करना ओक भी करना ओघर छोर्ट को निकालने का तरीका क्या हैए अगर दोनों की वैल्यू 1509 तो इस में लोग क्या करते हैंं, इस में दोनों फाइडों को तो देखते हैं किसी एक साइट पर true value होने चाहिए, मतलब 1 होना चाहिए, तो हमारी जो V की value आएगी, वो 1 होगी, अब X की value 0 है, Y की value हमारे पाफ 1 है, तो हमारे पाफ 1 answer आएगा, अगर हमारे पाफ Y की value 1 है, और X की value 0 है, या इसके अपवेट है, तो भी हमारे पाफ 1 और जो XR है, वो इसका थोड़ा सा उलट है, और के अंदर हम लोग यह देखते हैं, या X की value 1 हो या Y की value 1 हो, लेकिन XR में, अगर और के अंदर अगर दोनों में 1 आए जाए तो हम उसको 1 लेते हैं, लेकिन XR के अंदर अगर दोनों में 1 आजाए तो उसको हम 0 consider करते हैं, अगर दोनों में 0 आ जाए तो भी हम उसको 0 consider है. और में और एक आओर में फिरस यही फरक है, कि उसमें हम एक साइट पर या देखते हैं, कि X की value या तो true हो, या Y की value हो, तो हम उसको true लेते हैं. और अगर दोनों true आ जाएं, मतलब दोनों 1 आ जाएं, तो उसको हम दोनों में जो है one consider नहीं करते हैं बलके zero consider करते हैं अब हम इसको solve करते हैं जी अब हमारे पाफ जो first requirement दी हो यह column number four के अंदर वो a plus b दिया हुआ है मतलब हमने और निकालना है और में हम लोग क्या करते हैं हम या देखते हैं मतलब या तो A की value true हो या B की value true हो मतलब किसी एक fight पर true यानि 1 होना चाहीए अब देखें हमर अपर first row के अंदर zero are zero है वो वो उमने ब Kritz लगा दी है इसके अगली row में zero are zero है ने 0 लगा दी है उसको अगली row में देखें वे वोन यह दोन वान, व पधनना ले लिए, फिर अगली रो में 1 ले लिए और अगली रो दोनो रो्व पर लेृत रो । व रे लिए नहीं किसा था तो लिएर ख Commonsisen barely भ connection. नौट में हम लोग पहले नॉट में हम लोग उलट कर दया है। अगले र öğ में पहले रह फिर हमें संत शाले नॉट कर दिया आगे क्या दिया और पहले रहने प्र Saysions लॉट कर दिया। और अगे जो 4 दियो है वो हमारे पास true value दिया है, मतलब 1 दिया है तो हमने अनौट उन 4 लास्ट वालों को 0 कर दिया जो C नौट फाइंड करने के लिए C पे पहले हमारे पास 0 है फिर 1 है हमने उसका उलट 1 और 0 लगा दिया फिर हमारे पास 0 है फिर हमने 1 0 लगा दिया फिर 0 है फिर 1 0 लगा दिया और लास्ट जो 2 रोज है और वो 0 है फिर हमने इधर भी लास्ट टू रोज है उसका उलट 1 और 0 लगा दिया 1. नेक्स्ट जो क ost करता ही, वह हमारे यमारे पास a 0- Baltimore c 0. Hमने क्या किया है a 0 भी हमने पहले निकाला हुआ है c 0 भी निकाला हुआ है तो हमने इन दोनों को plus करना है मतलब और करना है और करने में हमने पहले भी देखा कि अगर हमारे दोनों side में true value आ जाती है ने सब्सक्राइब delta 1 अब सब्सक्राइब इसे हमस्काइब क्योंड़ाओ यूफट के लोड़े मैं तो थो 1 लगा दिया, आगे देखें, हमारे पाफ दोनों 0 आ गया है, मतलब दोनों 0 आ गया है, तो हमने 0 लगा दिया, क्योंकि हमें या चाहिए, एक फाइट पर हमें true value चाहिए, इसलिए हमने 0 लगा दिया, आगे पीर हमारे पाफ 0 और 1 है, हमने 1 लगा दिया, आगे दोनों 0 है, त हमारे पास true value आ जाए तो उसको हम zero लेते हैं, जबकि और के अंदर अगर दोनों side पे हमारे पास true value आ जाए तो भी हम उसको true लेते हैं, और और XOR में फिरस यही फर्क है, तो हम लेते हैं जी, और B के साथ compare करना है, तो देखें हमारे पास first row के अंदर zero और one है, हमने one ले लिय है, और फिर हमारे पास true value और one है, हमने one ले लिया, अब देखें अगली रो के अंदर पास one और one है, XOR के अंदर जब हमारे पास one आजे तो उसको हम zero लेते हैं, जबकि अगर हमने यहां पे और निकालना होता, तो हम यहां पर फिर one लेते हैं, क्योंके दोनों side पे one, अगल one video है, तो हमने उसको one क्यार दिया, हमारे पास last जो requirement है, वो हमें दी हुई है, A और B का हमने not लेना है, और dot operator यूज किया हुए है, dot operator हम लोग end के लिए यूज करते हैं, और फिर हमने a not और c not और उसका x और b के साथ, और इन दोनों का आपफ में हमने end लेना है, अब हमने a और b का not हमने पहले find किया हुआ है, और हमने a not plus c not और उसका x और b वो भी हमने पहले find किया हुआ है, अब हम इन दोनों का आपस में comparative करेंगे, और उसमें end लेंगे, end में हम लोग क्या करते हैं, end में हम लोग और लेती हैं, और मतलब ये, कि अगर दोनों साइट में एक आए, गाद तो एक आएगा, मसलाँ x में एक है और y में जीरो है, तो जीरो आएगा, अगर x में एक है और y में भी एक है, तो एक आएगा, अब यहाँ पर हमारी जो फ़फ्ट रोफ में one दिया हुआ है, हमने one दूस्टी रोव में भी one one दिया हुआ हमने one लगा दिया है, और उसके बाद आगे वीरो वीरो दिया हुआ हमने zero लगा दिया, आगे फिर वीरो वीरो दिया हुआ है, हमने zero लगा दिया हुआ है, अगले रोव के अंदर zero और one दिया हुआ है, अब यहाँ पर और और देख स उसके बाद हमारी ये जो question number two है ये भी solve हो जाता है और उसकी सुरत्याल कुछ ये बनती है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो आप मेरा चैनल ज़रूर subscribe किये जिए और उसके साथ जो bell का button दिया हुआ उसके जब मेरी कोई next वीडियो है तो आपको अलर्ट ज़रूर जाए थैंक्स फर वाचिंग अल्ला हाफीज